हेलो फ्रेंड, मैं MUKEsh BARANWAL एक बार फिर से अपने YouTube channel में आप सबों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। आज की इस क्लास में हम लोग भारतीय संविधान की जो श्रृंखला है उसमें एक और कड़ी जोड़ने वाले हैं। हम लोग भारतीय संविधान की आत्मा कहे जाने वाले एक विषय के बारे में बात करेंगे। हम लोग बात करेंगे भारतीय संविधान के उस भाग के बारे में जिसे भारतीय संविधान की कुंजी कहकर पुकारा जाता है। हम लोग बात करेंगे भारतीय संविधान के उस हिस्से के बारे में जिसे भारतीय राजनीतिक व्यवस्था की जन्म कुंडली कहकर पुकारा जाता है। हम लोग बात करने वाले हैं भारतीय संविधान के उस अंग के बारे में जिसे भारतीय संविधान की विशद विवेचना करने वाली यंत्रणा कहकर पुकारा जाता है। अब तक आप इस बात से परिचित हो चुके होंगे कि हम भारतीय संविधान के किस अंग के बारे में बात करने वाले हैं। तो इस पर जो रहस्य का अब तक जो शब्दों का पर्दा पड़ा है उसको खत्म करते हुए हम लोग बात करने वाले हैं भारतीय संविधान की प्रस्तावना के बारे में। भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है वो प्रस्तावना हमें इस बात की जानकारी देता है कि भारतीय संविधान के लेखन का उद्देश्य क्या था। भारत के संविधान को जब हम लागू करेंगे भारत की राजनीतिक व्यवस्था में तो हम किन बातों को ध्यान में रखकर करेंगे। जब भारतीय संविधान की रचना की गई तो वो कौन सा ऐसा संकल्प था जिससे कि भारतीय वर्तमान जो प्रस्तावना है उस प्रस्तावना का मूल आधार माना जाता है। आज के क्लास में हम लोग इस बात का डिस्कशन करेंगे, हम लोग इस बात की चर्चा करेंगे। ये भारतीय संविधान का एक बहुत ही महत्वपूर्ण भाग है जो कह सकते हैं कि फैक्चुअल कम और कॉन्सेप्चुअल ज्यादा है। इसमें अगर फैक्ट्स की बात करें तो 2-3 फैक्ट्स होंगे, बट इसके कॉन्सेप्ट की बात करें तो कॉन्सेप्चुअली ये बहुत ही रिच जो है भारतीय संविधान का एक पार्ट माना जाता है और इसमें निश्चित रूप से एक विशद विवेचना की जो है वो आवश्यकता है। और हम कोशिश करेंगे कि भारतीय संविधान के इस वीडियो में हम लोग जो है प्रस्तावना के संबंध में, हम लोग उद्देशिका के संबंध में, जिसको इंग्लिश में PREFACE कहा जाता है, हम लोग उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। ठीक है, तो भारत का जो संविधान है, ठीक है, भारत के संविधान की हम लोग जो है बात करेंगे, उसमें कौन सा पोर्शन है, यह है प्रस्तावना। प्रस्तावना को ही जो है उद्देशिका कहा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। इंग्लिश में इसको PREFACE कहकर पुकारा जाता है। ठीक है, और किसी संविधान का प्रारंभिक परिचयात्मक जो भाग होता है, ठीक है, किसी भी संविधान का प्रारंभिक परिचयात्मक जो भाग होता है उसे ही हम प्रस्तावना या उद्देशिका कहते हैं। और ये संविधान का दर्शन होता है, संविधान का उद्देश्य होता है, यानी संविधान किस उद्देश्य से लिखा गया ये हम बात करेंगे। आपको पता होगा कि 26 नवंबर 1949 ईस्वी को हमारे देश के संविधान का लेखन जो कार्य था वो लेखन कार्य क्या हुआ था, पूरा हुआ था। 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को भारत के संविधान के लेखन का कार्य जो है वो प्रारंभ हुआ। 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को संविधान सभा की पहली बैठक हुई। इसके बाद संविधान सभा की बैठकें होती रही। इसके बाद जो है उसमें वाचन होते रहे, 3 वाचन हुए थे, 3 रीडिंग्स हुए थे और कुल मिलाकर संविधान के लेखन हेतु जो है 11 सेशंस हुए थे। लेकिन 12वां सेशन जो 24 जनवरी 1950 को आयोजित हुआ था, उस सेशन में भारत के संविधान पर संविधान सभा के सदस्यों ने सिग्नेचर किया। उसी दिन यानी 24 जनवरी 1950 के दिन ही जो है जन गण मन को भारत का राष्ट्रगान और वंदे मातरम को भारत का राष्ट्रीय गीत का दर्जा प्रदान किया गया। और 24 जनवरी 1950 के दिन ही भारत के प्रथम राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नाम की घोषणा हुई थी। ये सारी बातें जो है 24 जनवरी 1950 को की गई और 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ। तो भारत का संविधान 26 नवंबर 1949 ईस्वी को अंगीकृत हुआ, ठीक है, एडॉप्ट किया गया। और उस संविधान की अगर हम बात करें तो वो जो है BR Ambedkar ने भारत के संविधान सभा के जो अध्यक्ष थे उनको जो है भेंट किया, क्योंकि प्रारूप समिति के वो अध्यक्ष थे, यानी BR Ambedkar साहब जो है वो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे और उन्होंने 26 नवंबर 1949 ईस्वी को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान की प्रति जो है भेंट की। और आपको मालूम होगा 26 नवंबर 1949 को हमारे देश के संविधान को अंगीकृत किया गया, लेकिन संविधान पर सिग्नेचर करने की जब बात आई तो अभी अभी हमने बताया 24 जनवरी 1950 को सबसे पहला जो सिग्नेचर था वो जवाहरलाल नेहरू ने किया और सबसे अंत में सिग्नेचर भारत के संविधान पर जिन्होंने किया था वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो जाएंगे। ठीक है, यहां पर यह समझना है कि वास्तव में संविधान सभा के अध्यक्ष होने के नाते सबसे पहले सिग्नेचर जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को करना था, लेकिन जवाहरलाल नेहरू ने सबसे पहला सिग्नेचर किया। अंत में जो सिग्नेचर हुआ वो किनका था, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। और BR Ambedkar जिन्होंने भारतीय संविधान का निर्माता, जिन्हें प्रारूप समिति का अध्यक्ष कहा जाता है, प्रारूप समिति के वो अध्यक्ष थे और जिनका निश्चित रूप से भारत के संविधान के लेखन में महत्वपूर्ण योगदान रहा। और मैं एक बात बार बार कहता हूं कि BN Rao ने भारत के संविधान की सबसे पहली रूपरेखा तैयार की थी और वही जो रूपरेखा प्रस्तुत किया गया था प्रारूप समिति के सम्मुख, प्रारूप समिति के सदस्यों ने उसी पर विचार विमर्श किया, उसमें संशोधन किए, लेकिन BN Rao already पहले से ही भारत के संविधान की एक रूपरेखा तैयार कर चुके थे और उसी पर प्रारूप समिति के सदस्यों ने विचार विमर्श किया, उसमें संशोधन किए, उसमें बहुत सारी बातें जोड़ी गई, बहुत सारी बातें जो है लगा कि हाँ इररिलेवेंट है वो निकाली गई और कुल मिलाकर तब जाकर भारत के संविधान की रचना का कार्य पूरा हुआ। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अंतिम समय में और BR Ambedkar का जो सिग्नेचर था वो 25वें नंबर पर था। ठीक है, इसके बाद देखिए कि 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ, भारत गणराज्य बना, भारत का आदर्श राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते। अभी हम गणराज्य गणतंत्र की हालांकि एक वीडियो में मैं बात कर चुका हूं, लेकिन आगे मैं फिर से बात करने वाला हूं। अब यहां पे देखिए, सबसे पहले जो हमने आपको बताया वो बताया संविधान की प्रस्तावना, ठीक है। जब हम क्या करते हैं कि हम किसी भी पुस्तक के लेखन का कार्य करते हैं, ठीक है, पुस्तक के लेखन कार्य पूरा होने के बाद जो है हमारे क्या मंतव्य रहे थे उस पुस्तक के लेखन का, हम उद्देशिका लिखते हैं, या शुरू में भी हम इस बात का उल्लेख कर देते हैं कि भारत के संविधान या कोई भी पुस्तक हम लिख रहे हैं उसका उद्देश्य क्या है, ठीक है। तो इसीलिए उद्देशिका जो होता है या प्रस्तावना किसी भी पुस्तक का उसका प्रारंभिक परिचयात्मक भाग होता है, उसका जो कह सकते हैं कि एलिमेंट्री introductory part. Introductory part का मतलब ये हो गया कि जैसे हम इस लेक्चर को जब स्टार्ट करते हैं या वीडियो में आपने देखा होगा कि जब भी मैंने कोई भी वीडियो जब आपके सम्मुख प्रस्तुत किया, जब हमने लेक्चर अपना स्टार्ट किया, तो पहले का 1-2 मिनट हम इस बात को बतलाते हैं कि वास्तव में आज के इस वीडियो में हम करने वाले क्या हैं, ठीक है। अभी भी जो ये वीडियो मैं बना रहा हूं, हमने शुरू में ही बताया कि हम लोग किसके बारे में बात करें, भारत संविधान की प्रस्तावना के बारे में। हमने ये कह दिया प्रस्तावना संविधान का अंग है, हमने ये भी बता दिया प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा जाता है, हमने यह भी बताया कि प्रस्तावना भारतीय संविधान की विशद विवेचना करने वाली यंत्रणा है। तो ओवरऑल क्या हुआ कि शुरुआत में ही आपको क्या हुआ कि एक प्रस्तावना समझ में आई, एक उद्देशिका आपको मिला और आप इस बात को समझ चुके होंगे कि इस वीडियो में मैं किसके बारे में डिस्कस करने वाला हूं। तो कुल मिलाकर क्या होता है कि जब आप किसी भी पुस्तक का आप शुरुआत के भाग को देखते हैं तो वहां पे आमुख लिखा होता है या उद्देशिका लिखा होता है या प्रस्तावना लिखा होता है, उसी को इंग्लिश में PREFACE कहते हैं। और वही जो प्रस्तावना होता है वास्तव में किसी भी संविधान का या किसी भी पुस्तक का वो परिचयात्मक भाग होता है कि किन उद्देश्यों को ध्यान में रखकर किया गया। जब लेखक ने उस पुस्तक का प्रणयन किया तो उस पुस्तक के प्रणयन को किस बात, किस उद्देश्य को ध्यान में रखकर किया, उस पुस्तक के लेखन का उद्देश्य क्या था, इस बात को ही जो है प्रस्तावना में बतलाया जाता है। इसलिए अगर आप जो है किसी भी पुस्तक, अगर बहुत बड़ी पुस्तक है, अगर आप उसको नहीं पढ़ सकते तो उसकी प्रस्तावना को पढ़कर मोटे तौर पे उसकी रूपरेखा, उसके जिस्ट को समझ सकते हैं, उसके एसेंस को समझ सकते हैं, उसके सार तत्व को आप समझ सकते हैं, उसके उद्देश्य को समझ सकते हैं, उसकी प्रस्तावना को आप समझ सकते हैं। तो कुल मिलाकर जब भी हम प्रस्तावना की बात करेंगे, प्रस्तावना को जब डिफाइन करने की बात आएगी तो संविधान के कॉन्टेक्स्ट में हम ये कहेंगे कि किसी संविधान का प्रारंभिक परिचयात्मक जो भाग होता है उसे ही हम प्रस्तावना कहकर पुकारते हैं, ठीक है। तो हुआ क्या कि 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को संविधान सभा की पहली बैठक हुई। इसके बाद 11 दिसंबर 1946 ईस्वी को संविधान सभा की दूसरी बैठक हुई। तो वहां पर संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के तौर पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव हुआ, ठीक है।
इसके बाद देखिएगा 13 दिसंबर, 9 दिसंबर, 11 दिसंबर, 13 दिसंबर। 9 दिसंबर को अस्थायी अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को जो है चुना गया, क्योंकि वो संविधान सभा के सबसे वयोवृद्ध पुरुष थे, ठीक है। इसके बाद 11 दिसंबर 1946 ईस्वी को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। और इसके 2 दिन बाद, ठीक है, इसके बाद 13 दिसंबर 1946 ईस्वी को जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में एक ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, जिसको उद्देश्य प्रस्ताव या उद्देश्य संकल्प कहकर पुकारा जाता है, वो जो है वो संविधान सभा के सम्मुख रखा। तो संविधान सभा के सदस्यों ने उस पर विचार विमर्श किया और विचार विमर्श के पश्चात 22 जनवरी 1947 ईस्वी को उस उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा के सदस्यों ने स्वीकार कर लिया। तो अब आप देखिए 9 दिसंबर, 11 दिसंबर, 13 दिसंबर, यानी तुरंत शुरुआत में संविधान के लेखन का कार्य प्रारंभ हुआ, एक्टिवली जो है वो क्या है कि स्टार्ट हुआ। इसके पहले जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव पारित किया। क्यों पारित किया? क्योंकि वो पहले, यानी संविधान सभा और जवाहरलाल नेहरू सब लोग पहले इस बात पर एक मत होना चाहते थे कि हम संविधान को क्यों लिख रहे हैं, संविधान के लिखने का उद्देश्य क्या है। तो पहले उसको जो है हम लोग डिफाइन कर ले, फिर संविधान के लेखन में ये एक प्रकार से क्या करेगा, मार्गदर्शन करेगा। ये हमें ध्यान में रखने के लिए कह सकते हैं प्रेरित करेगा कि हम किस वजह से संविधान लिख रहे हैं। जनता का भलाई हमारे लिए उद्देश्य है, एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना हमारा मकसद है। तो कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए सामाजिक व्यवस्था, आर्थिक व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, हर तरह की व्यवस्था हमें बनानी पड़ेगी। तो वो किस तरह से, तो ये सारी बातें हमें एक जगह पे शुरुआत में ही कर लेनी चाहिए और उसी का जो एक्सप्लेनेशन था वही वास्तव में संविधान की प्रस्तावना कहलाया। तो अगर आपसे सवाल पूछा जाए, पहली बात क्लियर कर दिया हमने कि किसी भी संविधान का प्रारंभिक परिचयात्मक जो भाग होता है उसे ही उस संविधान की प्रस्तावना कहकर पुकारा जाता है। दुनिया का प्राचीनतम, दुनिया का वर्तमान समय की बात करें, ओल्डेस्ट जो संविधान है वो संविधान किसका माना जाता है? अमेरिका का। तो अमेरिका के संविधान पर भी जो है एक प्रस्तावना लिखा गया है और वो प्रस्तावना we the people से स्टार्ट होता है। आप उसको देखा होगा आपने, ठीक है। तो अमेरिका का संविधान जब लागू हुआ तो उसके बाद दुनिया के जिन जिन देशों में संविधान के लेखन का काम हुआ उस सब में उस संविधान का प्रारंभिक जो परिचयात्मक भाग है उसको देने के लिए उद्देश्य का या प्रस्तावना का डिस्कशन हुआ। तो हिंदुस्तान में भी जब संविधान के लेखन का कार्य प्रारंभ हुआ तो संविधान की प्रस्तावना तैयार करने के लिए जवाहरलाल नेहरू ने एक उद्देश्य संकल्प जो है वो रखा और वही बाद में 13 दिसंबर, ध्यान रखना है, 13 दिसंबर 1946 ईस्वी को उद्देश्य प्रस्ताव, जिसको ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन कहा गया, जिसको उद्देश्य संकल्प कहा गया, उसको संविधान सभा में रखा गया और 22 जनवरी 1947 ईस्वी को संविधान सभा ने उसे ओके कर दिया, उसे मान्यता प्रदान कर दी। ठीक है, तो वर्तमान जो भारत के संविधान की प्रस्तावना है उस प्रस्तावना का आधार माना जाता है भारतीय जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य संकल्प। ठीक है, ये बात अब हम लोगों को ये समझना है कि भारत का जो संविधान है ना, उस भारत के संविधान की प्रस्तावना क्या है। और ध्यान आपको ये रखना है कि अगर आप सचमुच में संविधान की तैयारी करना चाहते हैं, सचमुच में आप वास्तव में भारत के सभ्य नागरिक कहलाना चाहते हैं, आप सचमुच में पढ़ा लिखा एक सभ्य भारत के नागरिक के तौर पर अपने को प्रस्तुत करना चाहते हैं, संविधान के ज्ञाता के तौर पर, संविधान के विशेषज्ञ के तौर पर, संविधान की जानकारी रखने वाले व्यक्ति के तौर पर अगर आप अपने को प्रस्तुत करना चाहते हैं तो आपको संविधान की प्रस्तावना सबसे पहले याद रखना चाहिए। आपको संविधान की कुंजी पता नहीं है, संविधान की कुंजी प्रस्तावना माना जाता है। तो जब आपके पास चाबी नहीं है तो आप किसी भी मकान के बंद मकान के दरवाजे को कैसे आप खोल सकते हो? तो संविधान की जो कुंजी है वो कुंजी आपको पढ़नी पड़ेगी, आपको रटनी पड़ेगी। इवन कि IAS PCS वगैरह के कई बार इंटरव्यूज में पॉलिटिकल साइंस के जो लड़के हैं या उनसे किसी से पूछा गया कि आपको कौन सा विषय सबसे प्रिय है, तो उसने बताया कि मुझे पॉलिटिकल साइंस में कौन सा हिस्सा, तो हमें संविधान, या सामान्य धर्म में कौन सा हिस्सा अच्छा लगता है, संविधान। तो उन्होंने कहा कि संविधान आपको सबसे ज़्यादा पसंद है, तो हाँ पसंद है। तो उनसे पूछा गया संविधान की अब बताइए कुंजी किसे कहा जाता है, तो उन्होंने कहा प्रस्तावना। उन्होंने कहा जब प्रस्तावना को सुना दीजिए, तो वो क्या हो गया, वो वहां पर नहीं बता पाए। तो कहने का मतलब यह है कि संविधान की प्रस्तावना संविधान की कुंजी है, संविधान की आत्मा है, और अगर वही रटा हुआ आपके पास आपको नहीं है, उसकी ही समझदारी आपके अंदर नहीं है, तो आप भारतीय संविधान को चाहे जितना जान लें, चाहे जितना समझ लें, आप एक कह सकते हैं कि आपकी जो संविधान की जानकारी होगी ना, उसका केवल आंशिक जानकारी होगी, वो एज ए होल जो है आप उसकी जानकारी नहीं रखने वाले व्यक्ति हो सकते हैं। ठीक है ना। तो यहाँ पे जो है वो क्या है कि आपको याद रखना है, तो हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए उसके समस्त नागरिकों में सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर 1949 ईस्वी को मिट्टी मार्ग शीर्ष, ठीक है, शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। तो ये वास्तव में हम भारत के लोग, और लास्ट में लिखा है, शुरुआत में हम भारत के लोग और लास्ट में लिखा है इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं।
तो अब यहां पर क्या है कि रटना ही जरूरी नहीं है, बल्कि अब आपको एक एक शब्द को जो है डिफाइन करना है। हम भारत के लोग, ठीक है ना। अब यहां पे समझिए, जब भारत की प्रस्तावना का आधार जो है ये हमने आपको बता दिया, उद्देश्य प्रस्ताव या संकल्प पेश किया गया। ये मैं आपको इसलिए जो नोट करना चाहें वो कर सकते हैं। जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत भारतीय प्रस्तावना का आधार उद्देश्य प्रस्ताव या संकल्प पेश किया गया 13 दिसंबर 1946 को, अपनाया गया संविधान सभा के द्वारा 22 जनवरी 1947 को, ठीक है। न्यायमूर्ति हिदायतुल्ला ने, अब इसको जो है मैंने आपको बताया, लेकिन हमने ये नहीं बताया उस समय शुरुआत में कि किसने क्या कहा, ठीक है, किसने क्या कहा ये हमने आपको नहीं बताया। अब हम लोग बात करेंगे कि संविधान की आत्मा किसने कहा, ठीक है, ठाकुर दास भार्गवा, ठीक है। न्यायमूर्ति हिदायतुल्ला ने प्रस्तावना को संविधान की मूल आत्मा कहा, ठीक है, याद रखना है। न्यायमूर्ति हिदायतुल्ला ने गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य वाद का जब वो निर्णय दे रहे थे तो उन्होंने उस समय प्रस्तावना को संविधान की मूल आत्मा कहा। ठाकुर दास भार्गवा ने संविधान की आत्मा, ठीक है, प्रस्तावना को संविधान की आत्मा, संविधान का अर्थ विशुद्ध करने वाली यंत्रणा, संविधान की कुंजी कहकर पुकारा है, ठीक है। इसके बाद कन्हैयालाल मानिकलाल मुंशी, जिनको शॉर्ट में KM Munshi कहा जाता है, ये बहुत बार पूछा जा चुका है सवाल कि इन्होंने प्रस्तावना को राजनीतिक जन्मपत्री या पॉलिटिकल होरोस्कोप कहकर पुकारा है, ठीक है। और प्रस्तावना में संशोधन केवल एक बार हुआ है, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा कि सवाल ये आता है कि क्या प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है अथवा नहीं, ठीक है, प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है अथवा नहीं, तो ध्यान ये रखिएगा, इस पर भी बड़ा विवाद है। लास्ट में हम इसके संशोधनीयता का जो इतिहास रहा है उससे संबंधित जो विवाद है उस विवाद के बारे में लास्ट में बात करेंगे। लेकिन फिलहाल इतना जानिए कि संविधान का एक अंग माना जाता है प्रस्तावना। यद्यपि प्रस्तावना के बारे में जब भी पूछा जाएगा कि भारतीय संविधान में कितने भाग है तो 22 भाग बताओगे, कितने अनुच्छेद है 395 अनुच्छेद, कितनी अनुसूची है 12 अनुसूची। तो मैं अगर सवाल आपसे ये करूं कि प्रस्तावना का उल्लेख भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में, भारतीय संविधान के कौन से भाग में, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची में, तो कहीं पर भी इसका जिक्र नहीं है। तो इसलिए बहुत सारे विद्वान कहते हैं ये संविधान का अंग है ही नहीं, ठीक है। लेकिन फाइनली जो है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद में यह स्पष्ट कर दिया गया कि प्रस्तावना हमारे संविधान का अंग है और संविधान का अंग होने के नाते संविधान के जिस प्रकार से अन्य अनुच्छेदों में, उनके भागों में जिस तरह से संशोधन किया जा सकता है विधायिका के द्वारा, उसी तरह से प्रस्तावना में भी संशोधन किया जा सकता है। लेकिन साथ में यह भी क्लियर कर दिया गया कि प्रस्तावना संविधान की आधारभूत संरचना के अंतर्गत आता है, इसलिए उसमें संशोधन ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि आधारभूत संरचना को नुकसान हो, बल्कि संशोधन ऐसा होना चाहिए कि हमारे जो बेसिक फीचर्स ऑफ INDIAN CONSTITUTION है उसमें विस्तार ही हो, उसमें कंसोलिडेशन ही हो, उसका मजबूतीकरण ही हो उसमें, ठीक है, तभी जो है वो संशोधन मान्य होगा। और कहा जाता है कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के वाद में संविधान के अंग के रूप में प्रस्तावना को स्वीकार किया गया और साथ में यह कहा गया कि इसमें संशोधन विधायिका कर सकती है संविधान के अन्य भागों की तरह। तो इसी वजह से 1976 में 42वां संविधान संशोधन हुआ और प्रस्तावना में एकमात्र बार संशोधन अब तक के इतिहास में हुआ। और उसमें क्या क्या शब्द जोड़े गए? समाजवाद, पंथ निरपेक्ष तथा अखंडता, ठीक है, तथा और अखंडता हमने इसलिए लिखा है कि वास्तव में अगर देखा जाए तो अखंडता शब्द है, लेकिन उसमें कहते हैं ना, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी, पंथ निरपेक्ष तथा लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए और उसके समस्त नागरिकों में सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, व्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की क्षमता प्राप्त करने के लिए तथा राष्ट्र की एकता और अखंडता, राष्ट्र की एकता और अखंडता बढ़ाने के लिए, तो और अखंडता शब्द जुड़ा हुआ है। तो वास्तव में समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, यही तीन कॉन्सेप्ट जो है इसमें जोड़ा गया, ठीक है। तो ये पहला संशोधन, एकमात्र संशोधन अब तक हुआ है 42वां संविधान संशोधन 1976 में, और इसमें समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़ा गया। और संविधान की उद्देशिका का अपने आप में अगर देखा जाए कोई प्रत्यक्ष मूल्य नहीं है, सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है। ये लाइन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कॉन्सेप्चुअली अगर आपको समझना है तो इस जो भिन्न भिन्न समय पर जो स्पीचेस दिए गए और उसमें जो बातें कही गई है उन बातों को समझना बहुत जरूरी है। तो सर्वोच्च न्यायालय ने अपने एक घोषणा में कहा कि संविधान की उद्देशिका का अपने आप में कोई प्रत्यक्ष कानूनी मूल्य नहीं है, लेकिन यह संविधान का मूल दर्शन बतलाती है जिसके प्रकाश में संविधान के अनुच्छेदों की व्याख्या की जानी चाहिए सर्वोच्च न्यायालय। यहां पे इसका मतलब बात करें तो उसका ड्रॉबैक कह लीजिए या उसकी जो विशेषता है, विशेषता यह है कि वो इनफोर्सेबल इन कोर्ट नहीं है, यानी कि वो न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं है। तो प्रस्तावना भी न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं है, लेकिन संविधान के किसी अनुच्छेद की जब विवेचना करनी हो और वहां पर अगर कुछ उद्देश्य समझ में नहीं आ पा रहा है, उसका उद्देश्य समझ में नहीं, वो क्लियर नहीं है, तो उसको फिर क्या है, प्रस्तावना के आलोक में, प्रस्तावना के प्रकाश में उसको जो है देखा जा सकता है। तो संविधान की विशद विवेचना करने के लिए यह एक उपकरण के टूल्स के रूप में जो है वो कार्य करता है। तो यहाँ पे जो है संविधान की उद्देशिका का अपने आप में कोई प्रत्यक्ष कानूनी मूल्य नहीं है, लेकिन यह संविधान का मूल दर्शन बतलाती है जिसके प्रकाश में संविधान के अनुच्छेदों की व्याख्या की जानी चाहिए। यह सर्वोच्च न्यायालय ने यह बात कही थी, ठीक है। इसके बाद देखिए कि सर अर्नेस्ट बार्कर, ठीक है, ये एक ब्रिटिश विचारक थे, बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं बताने जा रहा हूं, ये मुझे बात अच्छी लगी इसलिए मैंने इसको यहाँ पे लिखा है। सर अर्नेस्ट बार्कर एक ब्रिटिश विचारक थे, इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी principles of social and political theory, ठीक है, 1951 में लिखी, और इन्होंने भारत के संविधान की प्रस्तावना को पढ़ा था और उससे इतना खुश हुए, इतना खुश हुए कि उन्होंने अपनी पुस्तक की शुरुआत ही भारतीय प्रस्तावना से की। ठीक है, पुस्तक की शुरुआत ही भारतीय प्रस्तावना से की। यहां पे समझिएगा, sir Ernest Barker, Ivor Jennings ये कहते हैं कि भारतीय संविधान जो है वो बैग ऑफ बोरोइंग्स है, यानी कि उधार का थैला है। तो यहां पर आप समझिए, सर अर्नेस्ट बार्कर ने अपनी पुस्तक की शुरुआत ही भारतीय प्रस्तावना से की। तो क्या हम ये कहें कि इन्होंने भारतीय संविधान की नकल की है? नकल नहीं की है। भारतीय प्रस्तावना उनको अच्छा लगा, उनको लगा कि उनकी पुस्तक जो बात कहना चाहती है वो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिक्र कर दिया गया है, उसको मेंशन कर दिया गया है, तो उससे वो इतना प्रभावित थे कि उन्होंने इसको जो है अपने संविधान की शुरुआत में ही जगह दी। तो वास्तव में क्या होता है कि अगर हम क्या करते हैं कि कोई भी BR Ambedkar ने यह बात कही थी कि भारतीय संविधान की जो आलोचना, जो उसे उधार का थैला कहते हैं, वास्तव में उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि मेरा मकसद, हम सबों का जो मकसद था वो मकसद संविधान का सर्वथा एक नवीन संस्करण का प्रणयन करना नहीं था, बल्कि हमारा मकसद था एक व्यवहारिक भारतीय राज व्यवस्था किस व्यवस्था के अंतर्गत, कौन से विधान के अंतर्गत संचालित किया जा सकता है, उसका प्रणयन करना था। तो एक व्यवहारिक दर्शन का प्रतिपादन करना था, एक व्यवहारिक सिद्धांत संविधान का पालन करना था। तो भारतीय संविधान की व्यवहारिक पहलू जिस दुनिया की जिस व्यवस्था से सामने आ सकती थी, वो क्रियान्वित हो सकती थी, वो बेहतर तरीके से मतलब जो है उसको निरूपित हो सकती थी, वो व्यवस्था हमने अपनाया और इसलिए जो है उसे उधार का थैला नहीं कहा गया। यहां पर भी वही अर्नेस्ट बार्कर ने, उनको अच्छा लगा, उन्होंने उसको जगह दी और साथ में एक बात कही कि पश्चिमी राजनीतिक परंपरा के तत्वों को आत्मसात करके भी, ठीक है, ये समझिएगा, ये उन्होंने भारत के संविधान उधार का थैला नहीं है, इस विचार, इनके इस विचार से ही स्पष्ट हो जाता है। उन्होंने कहा पश्चिमी राजनीतिक परंपरा के तत्वों को आत्मसात कर, ठीक है, स्वतंत्र जीवन मूल्यों की अभिव्यक्ति इसमें हुई है। ठीक है, उन्होंने कहा स्वतंत्र जीवन मूल्यों की अभिव्यक्ति हुई है। हम भले ही पश्चिमी राजनीतिक परंपरा को, तत्वों को आत्मसात किया, लेकिन बावजूद इसके हमने स्वतंत्र जीवन मूल्यों की इसमें अभिव्यक्ति की है। ये अर्नेस्ट बार्कर ने कहा था। ठीक है, अब इसमें देखिए शब्द का कुछ मतलब समझिए। हम भारत के लोग, we the people of India, संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित तथा आत्मार्पित करते हैं। अंगीकृत को मतलब होता है एडॉप्ट। एडॉप्ट करने का मतलब है कि हमने अपनाया, हमने अपनाया। इसके बाद कहता है अधिनियमित करना। हमने एडॉप्ट किया और हमने इनैक्ट किया। अधिनियमित किया यानी कि उसको एक अधिनियम का एक स्टेटस जो है वो प्रदान किया अधिनियम। और कौन कर रहे हैं? सब मैं कर रहा हूं, यानी हम भारत के लोग कर रहे हैं। हमने ही अपनाया, हमने ही इसे अधिनियमित किया और हमने अपने आप को इसे आत्मर्पित किया। कहते हैं ना, जनता ने खुद एक व्यवस्था बनाई, खुद में ही एक व्यवस्था लाने के लिए, ठीक है। तो खुद में ही एक व्यवस्था लाने के लिए हमने मिलकर एक व्यवस्था बनाई और जो किसको आत्मर्पित कर रहे हैं, खुद को, खुद को ही जो है हम क्या कर रहे हैं, हम उसको जो है वो डेडिकेट कर रहे हैं। तो ये दिखा क्या रहा है कि संविधान में कोई महाराजा, कोई सम्राट, कोई अध्यक्ष वगैरह अपने लिए संविधान नहीं बनाया, ठीक है। उसने जो है, जो संविधान है हम भारत की जनता ने बनाया, हम भारत की जनता ने उसे अधिनियमित किया और हम भारत की जनता ने खुद को उसे डेडिकेट किया है। इसके लिए हमने किसी महारानी का, किसी सम्राट या किसी प्रधानमंत्री या किसी इस तरह की बातें नहीं की है, ठीक है। तो यानी कि यहाँ जनता जो है वो सर्वोपरि है और ये वास्तव में ये दिखाता है कि लोकतांत्रिक जो भावनाएं हैं वो लोकतांत्रिक भावनाएं जो है यहाँ पे प्रबल है, ठीक है। तो लोकतंत्र जो है, जो आप कहते हैं हम भारत के जो लोकतंत्र को जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा, तो यहाँ पर ये पूरा साफ हो जा रहा है, स्पष्ट हो जा रहा है कि हम भारत के लोग, हम कह सकते हैं कि ये लोकतंत्र की जो भावनाएं हैं उसको बेहतर तरीके से अभिव्यक्त कर रही है, ठीक है। इसके बाद देखिएगा कुछ शब्द है, हम भारत के लोग हो गया, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व, ठीक है, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। जब हमने आपको सोवरेंटी की बात की थी, जब संप्रभुता की बात की थी, तो आपको ध्यान ये रखना है कि जब हम कहते हैं कि वह राष्ट्र एक संप्रभुता संपन्न राष्ट्र है, तो इसका मतलब ये होता है कि वो अपने आंतरिक और बाह्य मामलों में स्वतंत्र है। हमने आपको ये भी एक शब्द बताया था अधिराजत्व का, हमने एक सोवरेंटी के जस्ट मिलता जुलता एक वर्ड सुजेरेंटी बताया था, जिसका मतलब अधिराजत्व होता है। अधिराजत्व जो है स्थिति ऐसे राज्य की होती है जो अपने आंतरिक मामले में स्वतंत्र होता है लेकिन बाह्य मामले में स्वतंत्र नहीं होता है, तो उसको सुजेरेंटी कहते हैं। लेकिन सोवरेंटी उसको कहेंगे जो अपने आंतरिक और बाह्य मामले में स्वतंत्र हो। और यहां पे समझिएगा संप्रभुता जो शब्द है, सोवरेंटी जो शब्द है, ये सोवरेंटी शब्द लैटिन भाषी शब्द सुपर एनस से बना है, जिसका मतलब ये होता है श्रेष्ठ या सबसे ऊपर। फिर से एक बार ध्यान रखना है, संप्रभुता सोवरेंटी हो गया, सोवरेंटी इंग्लिश वर्ड है और इसका लैटिन वर्ड सुपर एनस से इसकी उत्पत्ति हुई है और इसका मतलब होता है श्रेष्ठ या सबसे ऊपर। जब हम लोकतंत्र की बात करते हैं तो उसका मतलब होता है, इंग्लिश में उसको कहते हैं डेमोक्रेसी, और Greek word demos plus kratos से बना है, जिसका मतलब होता है जनता का शासन, रूल्स ऑफ पीपल हो गया, कॉमन पीपल। और जब हम गणराज्य की बात करेंगे तो रिपब्लिक है, लैटिन वर्ड जो है, Latin word res plus republica, res plus publica से बना है और जिसका मतलब होता है जनता से संबंधित, ठीक है। तो यहां पे देखिए संप्रभुता शब्द जो है हमारे देश के संविधान में है और इसका मतलब होता है कि हम भारत के जो लोग हैं अपने आंतरिक और बाह्य मामले में स्वतंत्र हैं, हम किसी के दबाव में नहीं।
लेकिन अंतर्राष्ट्रीय संधि को पालन करने के लिए आर्टिकल 51 खुद हमारे नीति निर्देशक तत्व में ये बात कही गई कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि में भारत उसमें क्या करेगा, भाग लेगा। और जब भाग लेगा तो उसके हिसाब से कुछ बातें हमें माननी पड़ेगी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी सॉवरेंटी ही जो है वो खत्म हो गई। हम अगर ब्रिटिश राष्ट्रमंडल का सदस्य बने, सार्क का सदस्य बने, तो ऐसी संस्था का सदस्य बनने का मतलब यह नहीं है कि हम जो है उनकी पॉलिसीज को कह सकते हैं कि बेवजह और दबाव में मान रहे हैं, बल्कि हम देख रहे हैं कि हमारी जो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि में, जैसे अभी का वातावरण देखिएगा, कोरोना का जो वातावरण है, उसमें भारत ने क्या किया कि भारत भले ही वो उतना संपन्न नहीं है, बावजूद इसके छोटे छोटे जितने भी देश थे कोरोना से प्रभावित, उसको जो भी दवाएं भेजी जा सकती थी भारत की सरकार ने भेजा और अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि में उन्होंने अपना एक योगदान दिया। और हमारे देश के संविधान का आर्टिकल 51 जो है वो ऐसा कहता भी है वो, और ऐसे ही जो है मान्यताओं के हिसाब से हमारे देश की सरकार कार्य कर रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमेशा ध्यान रखिएगा कि ब्रिटिश राष्ट्रमंडल का सदस्य बनना, सार्क का सदस्य बनना, तो ये सब क्या, ये सिद्ध नहीं करता है कि हमारे देश की संप्रभुता नष्ट हो गई। संप्रभुता हम अपनी इच्छा से हमने जो है उसकी सदस्यता को ग्रहण किया और हम अपनी इच्छा से जब चाहेंगे हम उसे हटा सकते हैं, हम छोड़ सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सारी बातें जो है वो क्या है कि संप्रभुता। और जब हम कहते हैं हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, मतलब समझ गए, प्रभुत्व संपन्न समाजवादी। अब समाजवादी जो शब्द है ये ध्यान रखना है कि एक सामाजिक व्यवस्था का नाम है। किसी बच्चे ने क्लास में जो है वो क्या है कि एक लेक्चर में ये कहा कि समाजवाद शुरू में क्यों नहीं जोड़ा गया। शुरू में वास्तव में क्या हुआ, संविधान सभा के सदस्यों में इस पर विचार विमर्श हुआ था कि समाजवाद शब्द को जोड़ा जाए अथवा नहीं जोड़ा जाए, लेकिन संविधान सभा के अधिकांश सदस्यों को कहना था कि चूंकि भारत का संविधान एक राजनीतिक दस्तावेज है तो इसमें समाजवाद जैसी सामाजिक और आर्थिक संकल्पना को इसमें शामिल करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। और वहां पर उतना ज्यादा उस पर जो है वो क्या हुआ, डिस्कशन नहीं हुआ, उस पर बहुत ज्यादा जो है वो क्या हुआ कि उस पर उसको शामिल करने के पीछे जो है किसी ने कोई इतनी मतलब जो है वो क्या है कि अपनी इच्छा जो है वो जाहिर नहीं की और इस वजह से उसको शामिल नहीं किया गया। लेकिन बाद में जाकर उसमें समाजवाद शब्द को जो है शामिल किया गया। तो समाजवाद, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष। पंथ निरपेक्ष का मतलब हमने आपको बता दिया लास्ट वीडियो में कि ये ध्यान रखिएगा कि पंथ निरपेक्ष और धर्म निरपेक्ष वास्तव में दो अलग अलग कॉन्सेप्ट है। इसके बारे में अलग से मैं एक वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा कि वास्तव में भारत एक धर्म निरपेक्ष राष्ट्र नहीं, भारत एक पंथ निरपेक्ष राष्ट्र है। सामान्य तौर पर लोग जो है धर्म निरपेक्ष और पंथ निरपेक्ष दोनों को एक ही मतलब जो है अर्थ लेते हैं, एक ही तात्पर्य लेते हैं, लेकिन वास्तव में भारतीय परिप्रेक्ष्य में देखा जाए दोनों में फर्क है। अब फर्क क्या है ये बाद में बात करेंगे, लेकिन अभी इतनी बात समझिएगा कि हमारा जो देश है वो धर्मनिरपेक्ष नहीं पंथ निरपेक्ष है। भले ही इंग्लिश में दोनों शब्दों के लिए एक ही शब्द का प्रयोग करते हैं सेक्युलर, ठीक है, लेकिन उसमें अंतर है हिंदी की अगर दृष्टिकोण से देखा जाए तो। पंथ निरपेक्ष का मतलब इतना समझ जाइए कि इसका मतलब है कि देश का, राज्य का अपना कोई ऑफिशियल रिलीजन नहीं होगा, वो किसी विशेष धर्म को तरजीह नहीं देगा, बल्कि सभी धर्मों के प्रति समान भाव रखेगा। इसी को सर्वधर्म समभाव कहकर पुकारा जाता है। ब्रिटेन में इसका एक अलग मीनिंग है, वो कहते हैं कि धर्म से राज्य का कोई मतलब नहीं है, अब अपना जो है वो समझिए, उससे कोई मतलब नहीं है। हिंदुस्तान कहता है कि अपना समझिए नहीं, हम केवल धर्म निरपेक्ष का मतलब या पंथ निरपेक्ष का मतलब सिर्फ इतना कह रहे हैं कि हमारा कोई विशेष धर्म राजकीय धर्म नहीं होगा, लेकिन हम सभी धर्मों के कल्याण की बात करेंगे, हम सभी धर्मों का साथ लेकर चलने की बात करेंगे। और इसी को महात्मा गांधी ने सर्वधर्म समभाव कहकर पुकारा था, ठीक है। इसके बाद देखिएगा कि अगर जो है इसके बाद देखा जाए तो हम भारत के लोग में भारत जो बात हो रही है, ठीक है ना, यहाँ पे जो है वो क्या है कि संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य। गणराज्य का मतलब हमने आपको बता दिया कि गणतंत्र जो है वो क्या एग्जैक्टली होता है कि वो लैटिन भाषी शब्द रेस प्लस पब्लिका से बना है, और रेस का मतलब होता है मैटर और पब्लिका यानी पब्लिक से संबंधित मैटर है। इसमें जो है दो बातें की जाती है, हमने आपको बताया हिंदुस्तान में दोनों मीनिंग जो है अपनाया गया है। एक तो हो गया कि जब भी हम कहते हैं गणतंत्र, भारत गणतंत्र है, तो वो क्यों है? क्योंकि भारत के जो संवैधानिक प्रधान है उनका पद जो है वो क्या है कि वंशानुगत नहीं है, वो जनता के द्वारा परोक्ष या अपरोक्ष किसी भी रूप में जो है वो क्या है कि इलेक्टेड है, और इसलिए जो है वो क्या है कि भारत एक गणतंत्र है, ठीक है। लेकिन गणतंत्र का एक दूसरा भी अर्थ है और वो उसके शाब्दिक अर्थ से स्पष्ट होता है कि रेस पब्लिका, यानी इसका मतलब हो गया कि पब्लिक से संबंधित मैटर। इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब ये गणतंत्र राजतंत्र का एक विरोधी जो है वो क्या है कि एक कॉन्सेप्ट है। राजतंत्र में क्या होता था, शासक ये समझ लेता था कि जिस पर हम शासन कर रहे हैं, व्यक्ति हो या क्षेत्र, वो दोनों मेरी जागीर है, और वो जागीर समझकर उसका मन माना इस्तेमाल करते थे। लेकिन जब हम गणतंत्र की बात करेंगे तो उसमें साफ साफ ये कहा गया है कि कोई भी शासक जिसको जनता इलेक्ट करती है, शासक बनने के बाद वो यह ना समझे कि जनता और जो जनार्दन है और जो भूमि है वो उसकी बपौती जागीर है, बल्कि वो इस रूप में सोचे कि जनता ने उसे उस व्यवस्था, उस संपत्ति की व्यवस्था जनता के हित में कल्याणकारी कार्यों के लिए नियुक्त किया गया है। इसलिए वो जो संपत्ति उन्हें मिला है वो अपनी जागीर ना समझे, बल्कि उसका प्रयोग हमेशा जनता के कल्याण के लिए करना होगा। तो यही जो है वो क्या है, तो हम भारत के लोग, भारत को एक संपूर्ण गणराज्य हो गया के लिए उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, ठीक है। यहाँ पे देखिए समानता, स्वतंत्रता और बंधुता, ये तीन शब्द है, ये फ्रेंच रिवॉल्यूशन से लिया गया, ये ध्यान रखिएगा। फ्रांसीसी क्रांति 1789 एडी में हुई थी, उसका एक प्रसिद्ध नारा है जो पूरी दुनिया को जो है वो क्या है कि एक संवाद या मैसेज जो है वो देती है, और वो है समानता, स्वतंत्रता, बंधुता। और हमारे संविधान की प्रस्तावना में ये तीनों शब्द अपनाए गए। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात की गई है, तो इसमें सामाजिक आर्थिक न्याय जो है ये सोवियत संघ के संविधान से एक प्रकार से लिया गया है। और जब हम समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व की बात करते हैं तो ये फ्रेंच रिवॉल्यूशन से जो है वो लिया गया, ठीक है। और इसमें जो है विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, यानी सबको धार्मिक और उपासना का फ्रीडम है, विचार की, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, ठीक है, प्रतिष्ठा और अवसर की सबको समानता है, ठीक है, और सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली। यहाँ पे देखिएगा अखंडता शब्द नहीं जुड़ा है, ये वास्तव में जो है वो क्या है कि ये मूल जो संविधान की जो प्रस्तावना है वो प्रस्तावना इसमें है, लेकिन जो संशोधन हुआ वो बाद में हमने आपको बताया था बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर 1949 ईस्वी को। ध्यान ये रखना है कि यहाँ पे विक्रमी संवत की बात हुई है, ठीक है। भारत का राष्ट्रीय संवत जो है वो शक संवत है और शक संवत है, लेकिन हमारे देश के संविधान की प्रस्तावना में राष्ट्रीय संवत शक संवत का प्रयोग नहीं हुआ, ये ध्यान रखना है। अगर आपसे ये पूछा है भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कौन से संवत का प्रयोग हुआ है, शक संवत, विक्रम संवत, हर्ष संवत, गुप्त संवत, तो इसका सही जवाब होगा विक्रम संवत। लेकिन जब हम बात करेंगे भारत का राष्ट्रीय संवत क्या है, तो शक संवत हो जाएगा। तो सवाल ये है कि जब राष्ट्रीय संवत शक संवत है तो हमारे देश के संविधान की प्रस्तावना विक्रम संवत का प्रयोग क्यों हुआ? तो इसका जवाब ये है कि वास्तव में जब संविधान सभा ने जो है भारत के संविधान को अंगीकृत किया 26 नवंबर 1949 को, उस समय तक शक संवत को राष्ट्रीय संवत का दर्जा प्रदान नहीं किया जा सका था। 22 मार्च 1957 ईस्वी को शक संवत को भारत का राष्ट्रीय संवत का दर्जा प्रदान किया गया। तो भारत के राष्ट्रीय संवत का दर्जा प्रदान किया गया 1957 में। और यहाँ संविधान सभा संविधान अपना कब रही है? 1949 में अपना रही है। तो अभी राष्ट्रीय संवत का दर्जा शक संवत को मिला नहीं था, इसलिए विक्रम संवत का प्रयोग हुआ, शक संवत का प्रयोग नहीं हुआ, ठीक है। तो ये हो जाएगा। इसके बाद जो है तो यहाँ पर ये है कुल मिलाकर आपको भारत के संविधान की प्रस्तावना के संबंध में, ठीक है ना। तो ये सब कुछ बातें हैं जो आपको जो है जानना है। इसके बाद अब आप समझिए कि इसमें कुछ बातें मैं आपको बता दूं।
कि प्रस्तावना जो है वो क्या है कि अगर प्रस्तावना में संशोधन संबंधी विवाद, ठीक है, क्योंकि आपने देखा कि संविधान की प्रस्तावना जो है भारतीय संविधान के किसी भी अनुच्छेद में नहीं था, किसी भी भाग, किसी भी अनुसूची में कहीं पर भी उसका उल्लेख नहीं था। तो बहुत दिनों तक यह माना जाता रहा कि भारत के संविधान का अंग जो है प्रस्तावना नहीं है, ठीक है, प्रस्तावना, और जब अंग नहीं है तो फिर उसमें संशोधन विधायिका कैसे कर सकती है। तो यहाँ पे देखिए क्या क्या समय समय पर डिसीजन हुआ। यूनियन ऑफ इंडिया बनाम मदन गोपाल केस है, वाद है 1957 में। इसमें यह कहा गया कि प्रस्तावना न्यायालय में प्रवर्तनीय है, ठीक है, यानी प्रस्तावना को न्यायालय में प्रवर्तनीय किया जा सकता है, इन्फोर्सेबल किया जा सकता है। ये यूनियन ऑफ इंडिया बनाम मदन गोपाल वाद में केस में 1957 में डिस्कस किया गया। इसके बाद समय आया बेरूबाड़ी यूनियन वाद 1960 में। इस समय यह कहा गया कि प्रस्तावना संविधान का अंग नहीं है, इसलिए न्यायालय में अप्रवर्तनीय है। इन्होंने कहा कि अंग है प्रवर्तनीय है, और बेरूबाड़ी ने एकदम तुरंत पलट दिया, कहा कि संविधान का अंग है ही नहीं, कहां जिक्र इसका है, और इसलिए न्यायालय में अप्रवर्तनीय है और विधायिका इसमें संशोधन नहीं कर सकती है, ठीक है, ये बात हुई। इसके बाद नेक्स्ट देखिए कि नेक्स्ट आ गया केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य वाद। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 1973 में इसमें कहा गया, और वही बात अब तक मान्य कि प्रस्तावना संविधान का अंग है और इसलिए विधायिका इसमें संशोधन कर सकती है। संविधान के अस्पष्ट प्रावधान के निर्वचन में, इंटरप्रिटेशन में प्रस्तावना का उपयोग जो है वो किया जा सकता है, ठीक है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य ने, यानी कि सबसे पहले यूनियन ऑफ इंडिया का जो केस था 1957 में, उसमें कहा कि नहीं अंग है ही नहीं और अप्रवर्तनीय है, ठीक है, सॉरी अंग है और प्रवर्तनीय है उसमें कहा गया। लेकिन बेरूबाड़ी बाद में कहा गया कि नहीं पार्ट नहीं है, संशोधन नहीं हो सकता है। लेकिन केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य वाद ने इस विवाद पर विराम लगाया और उसने साफ तौर पे कहा कि प्रस्तावना संविधान का अंग है और अंग होने की वजह से उसमें विधायिका संशोधन कर सकती है जैसे संविधान के अन्य हिस्से की करती है, और साथ में संविधान के जो विभिन्न प्रावधान है अस्पष्ट अगर है तो उसके निर्वचन में हम प्रस्तावना का प्रयोग कर सकते हैं, यानी कोर्ट प्रस्तावना का प्रयोग कर सकती है। ये बात हुई। और ध्यान रखना है कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद ने ही संविधान में मूल ढांचा का सिद्धांत, बेसिक फीचर ऑफ जो है INDIAN CONSTITUTION का सिद्धांत दिया था। हालांकि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद में ये तो कहा था कि संविधान की अपनी एक मूल ढांचा है, संशोधन कर सकते हैं, लेकिन संविधान में ऐसे संशोधन नहीं करेंगे कि उसका मूल ढांचा ही प्रभावित हो जाए। लेकिन केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद में संविधान की मूल ढांचा है क्या, इस संबंध में उसने कुछ भी बात नहीं कही। और इसलिए संविधान के कह सकते हैं कि समय समय पर सुप्रीम कोर्ट ने जो विवेचना की है उसी के आधार पर इसके बेसिक स्ट्रक्चर, फंडामेंटल स्ट्रक्चर का निर्धारण जो है बहुत हद तक आज संभव हो पाया, ठीक है। और उसके बारे में भी अलग से बात करूंगा मैं। फिलहाल ये चीज़ समझ लीजिएगा कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद में ये कहा गया कि प्रस्तावना संविधान का अंग है और संविधान में संशोधन हो सकता है, लेकिन साथ में यह भी कहा कि संविधान में संशोधन, प्रस्तावना में संशोधन इस तरह से नहीं होना चाहिए कि बेसिक जो स्ट्रक्चर है वो कमजोर होता हो, बल्कि इस तरह से किया जाए कि जो फंडामेंटल जो स्ट्रक्चर है वो स्ट्रक्चर और भी मजबूत हो और उसको और भी विस्तार दिया जा सके। इसलिए देखिएगा 1976 एडी में 42वां संविधान संशोधन में जो शब्द उसमें जोड़े गए उससे संविधान को या भारत के जो आधारभूत संरचना को किसी तरह का नुकसान नहीं हुआ। उसमें साफ कहा गया पंथ निरपेक्ष है, साफ कहा गया समाजवाद और साफ कहा गया कि अखंडता। तो इससे कहीं ना कहीं हमारा जो basic structure of Indian constitution है वो मजबूत ही हुआ है, उससे कमजोर नहीं हुआ, ठीक है। तो ये जो है बात यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। एक बार फिर से केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद 1973 में ये कहा गया कि प्रस्तावना संविधान का अंग है, इसलिए विधायिका इसमें संशोधन कर सकती है। और साथ में यह भी कहा कि संविधान के अस्पष्ट प्रावधान के निर्वचन में प्रस्तावना का उपयोग किया जा सकता है। और इसने ये कहा कि संविधान में मूल तत्व, मूल ढांचा का सिद्धांत है, ठीक है, इन्होंने ये कहा, और प्रस्तावना को संविधान का मूल ढांचा बना माना, ठीक है। और यह कहा कि इसलिए विधायिका इसमें नकारात्मक संशोधन नहीं कर सकती है, ठीक है। इसी के आगे मैंने लिख दिया है विधायिका प्रस्तावना में ऐसा संशोधन कर सकती है जिसमें मूल ढांचे का विस्तार व मजबूतीकरण हो। और इसका एग्जाम्पल है 42वां संविधान संशोधन अधिनियम 1976, समाजवाद, पंथ निरपेक्ष व अखंडता शब्द जो है इसमें जोड़ा गया। तो इस तरह से जो है भारत के, तो इस प्रकार हमने आपको भारत के संविधान की प्रस्तावना का एक विशद विवेचन करने की कोशिश की। हमने आपको, मैं बहुत ही मतलब कह सकते हैं कि मैं बहुत ज्ञानी नहीं हूँ, ठीक है, मैं जितना जानता हूँ मैं कोशिश करता हूँ कि उतनी बात मैं आप तक कन्विंस कर सकूँ, पहुँचा सकूँ। और वास्तव में यही है, यही इम्पॉर्टेंट चीज़ है। और सारी इम्पॉर्टेंट चीज़ों की हमने व्याख्या की, विवेचना की और एक वीडियो हमने अलग से इस पर बनाया। उम्मीद करता हूँ कि आप इस पर जो है गौर करेंगे और आप ये समझ पाएंगे भारतीय संविधान की प्रस्तावना की जो आत्मा है वो आत्मा क्या है। और ये ओवर प्रस्तावना की आत्मा बता रहा हूँ, जो संविधान की खुद में एक प्रस्ताव, एक आत्मा है, संविधान की वो आत्मा है जिसकी आत्मा क्या है, जिसका एसेंस क्या, वो मैंने आज के वीडियो में बताया, ठीक है। और मैं कोशिश करूंगा इससे संबंधित अब जो है जो सवाल पूछे गए उस सवालों का भी जो है जिक्र करूंगा, ताकि आपको समझ में आ जाए कि वास्तव में आपकी पढ़ाई किस डायरेक्शन में, किस दिशा में जा रही है, ठीक है। तो मैं कल एक नई वीडियो के साथ उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।